गहना। अब जबकि एकरा शादियों में जाएगा तो खाली भोजने चाहिए, इसको खाली देना है सरकार को सौ रुपया में तीन रुपया, यानी तीन परसेंट टैक्स। लेकिन ऐसी आबादी जो कि एजुकेशन इसको चाहिए तो अट्ठारह परसेंट टैक्स। लेकिन फिर भी ना, शिक्षित आदमी को बोलना नहीं चाहिए। नमस्कार दोस्तों, आज का आपका टॉपिक है बहुत सारे कड़वे सवाल जो अक्सर comment बॉक्स में पूछे जाते हैं। और खासकर सबसे पहले एक सवाल है कि शिक्षक होकर राजनीति पर बात क्यों करते हो? दूसरा है कि सिर्फ बीजेपी का विरोध क्यों करते हो? पढ़ाई वाला वीडियो नहीं चलता है इसलिए बीजेपी पर वीडियो बनाते हो, जातिवाद क्यों करते हो? आइए एक एक सवाल का मैं जवाब देता हूं और एक एक सवाल सुनने का और एक एक सवाल के जवाब सुनने की ताकत आप में होनी चाहिए। शिक्षक होकर राजनीति पर बात क्यों करते हो, यह सवाल है। शिक्षक होकर राजनीति पर क्यों बात करते हो? हमारे संविधान के किस आर्टिकल में लिखा हुआ है कि एक शिक्षक को राजनीति पर बात नहीं करनी चाहिए, एक किसान को, एक मजदूर को राजनीति पर बात नहीं करनी चाहिए, ये कहां लिखा हुआ है? एक छात्र को राजनीति पर बात नहीं करनी चाहिए, ये संविधान के किस आर्टिकल में है? लेकिन संविधान के आर्टिकल नंबर 19 में यह लिखा है, यह हमारा अधिकार है और यह हमारा अधिकार है, हमें बोलने की स्वतंत्रता है। सुन लीजिए, बोलने की स्वतंत्रता आदि से संबंधित कुछ अधिकारों का संरक्षण सभी नागरिकों का अधिकार होगा। ए में क्या है? ये आर्टिकल नंबर 19 के एक उसके ए में है कि भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए। बी में है शांतिपूर्वक और बिना हथियार से इकट्ठा होना। सी है संघ या यूनियन या सहकारी समितियां बनाना। आप ऐसे संघ यूनियन बना सकते हैं जिससे देश को क्षति नहीं होना चाहिए। आगे डी है भारत के पूरे क्षेत्र में स्वतंत्र रूप से घूमने के लिए। ई बनाया गया था भारत के क्षेत्र के किसी भी हिस्से में निवास करना और बसना, कोई पेशा अपनाना या कोई व्यवसाय अपनाना, यह हमारा अधिकार है, यह हमें अधिकार देता है हमारा संविधान। फिर आप किस आधार पर एक शिक्षक को मना करते हैं, किस बेस पर कि उसको राजनीति पर बात नहीं करनी चाहिए? ये समाज में ये कैसे बना, ये ये कैसे, कैसी मानसिकता ये पैदा हुआ हमारे अंदर कि भाई फलाने को नहीं बोलना चाहिए, चिल्लाने को नहीं बोलना चाहिए, क्यों नहीं बोलना? अब एक बात मुझे बताइए, आप लोग मुझे इस बात को बताइए, सोना और हीरा से बना हुआ गहना और एक तरफ है आपका एजुकेशन, ये किसको चाहिए? यह उसको चाहिए जिसको अब रोटी से पेट भर चुका है, जिसको एजुकेशन मिल रहा है, जिसको कपड़े मिल रहे हैं, जिसको घर मिल रहे हैं। गहना सोना और हीरा का उसको चाहिए, जिस पर आपकी सरकार कितनी टैक्स लगाती है। इस पर टैक्स लगाती है हमारी सरकार तीन प्रतिशत। इस पर हमारी सरकार देती है टैक्स तीन प्रतिशत। इस पर कहती है कि सिर्फ़ तीन प्रतिशत टैक्स लगेगा, जबकि हमारा आता है एजुकेशन। एजुकेशन किसको चाहिए? गरीब से गरीब लोगों को भी एजुकेशन चाहिए। उस पर टैक्स लगाती है अट्ठारह प्रतिशत। अट्ठारह प्रतिशत एजुकेशन पर टैक्स लगता है। तो एक शिक्षित व्यक्ति नहीं बोलना चाहिए। काहे? कैसे आप तय किए कि नहीं बोलना चाहिए? और सुनिए, आप एक बात बताइए, एक बात मुझे बताइए, अभी मैं आपका दिमाग न खोल के रख दिया तो फिर के। अब सुनो, एक फैमिली और ये फैमिली, भारत की सबसे बड़ी आबादी इस तरह की ज़िंदगी जीती है। ऐसे तो भाई समझ लो ऊपर से स्पेशल भगवान जब एक साल दो साल फुर्सत में रहे होंगे तभी फैमिली बना होगा, लेकिन ये अपने मेहनत के बदौलत है, ये अच्छी बात। इस फैमिली को अब भोजन, रोटी, कपड़ा, मकान के लिए यह फैमिली नहीं तरस रहा होगा, लेकिन ऐसी फैमिली जो एजुकेशन से वंचित है, जिसको दो वक्त की रोटी सही से नहीं मिलता है, इसके हर चीज पर टैक्स होगा, जबकि इसको गहना के खाली अब जरूरत है, इसके शादी में सिर्फ़ गहना चाहिए, गहना। अब जबकि एकरा शादियों में जाएगा तो खाली भोजने चाहिए, इसको खाली देना है सरकार को सौ रुपया में तीन रुपया, यानी तीन परसेंट टैक्स। लेकिन ऐसी आबादी जो कि एजुकेशन इसको चाहिए तो अट्ठारह परसेंट टैक्स। लेकिन फिर भी ना, शिक्षित आदमी को बोलना नहीं चाहिए, बहुत बड़का गुनाह हो गया, बोलना ही नहीं चाहिए। एक वीआईपी आदमी, एक वीआईपी आदमी जब मर्सिडीज से बीएमडब्ल्यू से फॉर्चूनर खरीदता है, कोई भी गाड़ी खरीदता है, उसको ये सारे बैंक के लिस्ट हैं जिसका रेट ऑफ़ इंटरेस्ट है जो आठ परसेंट से लगभग शुरू हो जाता है, आठ परसेंट से शुरू होता है। देखो आठ से नौ परसेंट उसको रेट ऑफ़ इंटरेस्ट लगेगा, अधिकतम दस परसेंट रेट ऑफ़ इंटरेस्ट लगेगा। लेकिन एक किसान, एक किसान जो कृषि प्रधान देश है, कृषि को बढ़ावा देने के लिए ट्रैक्टर चाहिए। पहले ये कृषि के लिए हमारा एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट में ट्रैक्टर आता था, अब इसको कमर्शियल में डाल दिया इस सरकार ने, और इसका रेट ऑफ़ इंटरेस्ट तेरह परसेंट से बाईस परसेंट आईसीआईसीआई बैंक का है, स्टेट बैंक का नौ परसेंट से साढ़े सवा दस परसेंट तक है, एचडीएफसी बारह दशमलव पांच सात से तेईस परसेंट है। उसके बाद है पूना वाला फाइनेंस कॉर्पोरेशन, इसका सोलह परसेंट से बीस परसेंट रेट ऑफ़ इंटरेस्ट है। यह चाहिए किसान को, ये किसान को चाहिए जिसके कमाई से आपका पेट भरता है, और वह व्यक्ति मुझे इस बात पर भी गाली देगा तो एकदम निठल्ला बैठा है, बेकार, तुम्हारे जीवन में कुछ नहीं हो सकता, तुम्हारा जीवन बदल ही नहीं सकता। यह बताओ, अब आपका सवाल यह है, बीजेपी पर ही कहला बना, अरे बीजेपी सरकार में है दस साल से, जब से मैंने होश संभाला तब से इसी को देख रहे हैं, तो वीडियो केकरा पर बनाए, किस पर बोले, और समय रहते हुए जगा रहे हैं, जगो, और नहीं जगोगे तो मत जगो, सुतल रहो। सुबह हुआ था इसलिए जगा रहे थे कि कुछ दिखे तुम्हें, लेकिन तुम्हें लगता है कि अभी भी रातें है तो सुतल रहो। अब एगो बात बताओ, कहता है एगो पढ़ाई वाला वीडियो नहीं चलता है ना, इसीलिए अब इस सब पर राजनीति पर वीडियो बना। ये पढ़ाई वाला वीडियो चलेगा कैसे? आपके जो सरदार हैं माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी, जो हमारे भी प्रधानमंत्री हैं लेकिन सरदार आपके हैं, उन्होंने इन नवरत्न कंपनी को जो जब ठेकेदार के हाथ में सौंप दिया, इन सारी कंपनी में चाहे वो सेल हो, एनटीपीसी हो, गेल हो, ओएनजीसी हो, बीएचईएल हो, इंडियन ऑयल हो, कोल इंडिया हो, भारत पेट्रोलियम हो, एंट्रेंस एग्जाम देके, प्रतियोगी परीक्षा देके एक मिडिल क्लास और गरीब के बच्चे परीक्षा देकर जाता था और उसमें नौकरी करता था। खत्म कर दिया। अब इसकी कोई परीक्षा नहीं होनी, कैसे जाएगा अब इसमें विद्यार्थी? तो जब पढ़े वाला नहीं तो हम पढ़ाएंगे केकरा, किसको पढ़ाएंगे ये बताओ मुझे। आप जब इन सारी चीजों को, आज रेल को बेच दिया, रेल, रेल में कितना प्राइवेट कर दिया जी, मालगाड़ी अब चल रही है अडानी के। तो फिर सारी चीजें जब ठेकेदार ही ले लेगा तो किसको पढ़ाना है बताओ? तो मैं बोल क्या गलत रहा हूं कि तुझे इतना ले, ये सारी कंपनी का मैंने लिस्ट दे दिया है, products and development India limited. देखो कर्मचारी की संख्या तीन सौ चौसठ, जो जो कंपनी का एकदम नीलामी हो गया तुम्हारे सामने, इन तेईस कंपनियां का मंजूरी मिल गया है, इसकी लिस्ट है ये पर, अब देख लो, और नई लिस्ट और जारी होगा। ये पूरे इसमें पढ़ लेना बढ़िया से, इतना पढ़ के हमको सुनाने का टाइम नहीं, हम आपको दिमाग खोलने के लिए आपको बस दे दिए हैं, लेकिन फिर भी एकरा बादो दिमाग नहीं, दिमाग नहीं खुला है तो हम क्या कर सकते हैं? एक शिक्षक को इस मुद्दे पर बोलने की क्यों जरूरत पड़ रही है और आपको इस बात को समझ नहीं आता, मुझे गाली दोगे। और सुनो, जातिवाद, मुझे कहते हो जातिवाद, मैंने तो सवाल बीजेपी से कहा, मैंने कब कहा था कि फलाना जाति खराब होता है, फलाना जाति अच्छा होता है, चाहे तुम किसी पार्टी को जाकर वोट दो फलाना के नहीं दो, मैं तो बोला ही नहीं हूं, मैं तो सिर्फ बीजेपी के कार्यकाल को गिना रहा हूं। अब कहोगे पीछे वाला के काहे नहीं पचहत्तर साल सत्तर साल वाला गिना रहे, जय है गिना रहे, ये तो पीछे वाला के हम गिनाइयो देंगे तो तुम्हारे जीवन में क्या बदलेगा, लेकिन आज वाला का गिनाएंगे तो तुम्हारे जीवन में बदलाव आएगा। इसीलिए बदलाव लाइए। और मेरा नाम में यादव नहीं लगल रहता तो कहबे न करता कि जातिवाद कर रहा है। नाम जानते हो कि हम यादव जाति से, इसीलिए तुम हमको कहते हो कि हम जातिवाद कर रहे हैं। खैर, मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपके सारे comment, चाहे तुम मुझे गाली दो या तुम मेरी सराहना करो, सब स्वीकार है। मुझे इतना बात पता है कि अगर मुझे कोई गाली दे रहा है या किसी को कोई गाली दे रहा है तो वो व्यक्ति खराब है, हम ठीक हैं। चाहे जिसको गाली दिया वो व्यक्ति खराब नहीं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।